Hello Everyone, स्वागत है आप सब का फिर से एक नई वेकंसी के साथ आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं किरिभी बिल्डिंग कर्शक्शन और चावड़ा बिल्डिंग कर्शक्शन की तरफ से वेरियस पोजिशन के लिए वेकंसी रहने वाली है डिप्लोमा और बी-बी-टेक वाले यहाँ पर अपलाई कर सकते हैं अगर हम बात करें आपकी इलिजबल ब्रांचों की तो यहाँ पर सिविल, एलेक्रिकल और मेकेनिकल इंजिनिर्स इलिजिबल रहने वाले हैं फ्रेंसर्स यहाँ पर इलिजिबल रहेंगे और ओल अबर इलिया के एक इंजिलेक यहाँ पर अपलाई कर सकते हैं तो इनके ओफिशल न्योटिस में आगे जाने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अब तक आपने चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि सिविल इंजिनरिंग से सम्बंदित किसी भी लेटर स्टुडियोग का अपडेट आपसे मिस ना हो और आप प्रीमियम टैप जोब्स के लिए हमारे टेलिग्राम चैनल और वर्ट्सप ग्रुप को जॉइन करने के साथ एप्लिकेशन को भी डाउनलोड कर सकते हैं लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है तो हम हैं के ओफिस्यल नोटिफिकेशन पर नोटिस आपका करिपी बिल्दिंग कर्श्रक्शन की तरफ से जारी किया गया है बात करें हम आपके एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में तो यहां पर आपसे DBettec और diploma मांगा गया है civil और mechanical engineering में पोजिसन यहां पर आपकी senior engineer की रहने वाली है अब बात कर लेते हैं आपके experience के बारे में तो यहां पर आपसे minimum 3 years का experience मांगा गया है और इसके साथ आपको थोरी बहुत ओटो केल की जानकारी होनी चाहिए अगर हम बात करें अब आप इसके लिए apply कैसे कर सकते हैं तो apply process यहां पर आपका easy रहने वाला है आपको करना क्या है आपको अपना updated CV लेना है और इनकी official mail पर send कर देना है अगर आप इनके बारे में ज्यादा जानकारी चाहते हैं तो आप इनकी official site को भी visit कर सकते हैं और दूसरा नोटिस यहां पर आपका जारी किया गया है चावडा building construction की तरफ से यहां पर आपकी काफी positions के लिए vacancy रहने वाली है यहां पर diploma और B.B.Tech वाले apply कर सकते हैं फ्रेसर्स यहां पर बिल्कुल eligible रहेंगे सबसे पहले position यहां पर आपकी रहने वाली है civil engineer के लिए दूसरी यहां पर आपकी रहने वाली है civil supervisor के लिए quality engineer के लिए यहां पर vacancy रहने वाली है billing or quantity estimation engineer के लिए यहां पर vacancy रहने वाली है planning engineer के लिए अगली वेकंसी यहां पर आपकी non-tech के लिए है फिर यहां पर आपके electricity and welter और train operator के लिए vacancy रहने वाली है अगर हम बात करें आपके selection process की तो selection process यहां पर आपका direct interview के आधार पर रहने वाला है अब हम बात करें how to apply कि आप इसके लिए apply कैसे कर सकते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दिखा है apply now और यहाँ पर इनके official mail का address भी mention है अब आपको करना क्या है आपको अपना updated CV लेना है आपके जितने भी जरूरी डोकुमेंट ही वो सारे आपको एक single PDF में तयार करने हैं और इनकी official mail पर आपको send कर देना है तो जिन भी जोसों ने हमारे B.E.B.T. क्या फिर डिप्लोमा कर रखा है civil, electrical या फिर mechanical engineering से अगर आप इसके लिए interested होते हैं, eligible होते हैं तो आप जरूर अप्लाई कर सकते हैं यहां पर ना तो कोई आपका exam होना है और ना ही यहां पर आपकी कोई examination फीस लगने वाली है All over India के candidate यहां पर eligible रहने वाले हैं तो अभी के लिए इतना ही मिलते हैं next video में वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका thank you सुक्रिया वीडियो को like करें, share करें चैनल पर नए हैं तो subscribe जरूर करें